हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का मेरी किचन में स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ भरमा भिंडी और इसी की रेसिपी मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। तो भरमा भिंडी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम भिंडी ली है। इन्हें मैंने धोकर पोंछ लिया है और इसका ऊपर और नीचे का पार्ट मैंने काट दिया है। अब हम भिंडी में मसाला भरने के लिए इसमें बीच में से एक कट लगा देंगे। देखिए इस तरह से मैं इसमें कट लगा रही हूँ और इसी तरह से मैं सारी भिंडियों में कट लगाकर इन्हें मसाला भरने के लिए तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने सारी भिंडियों में बीच में से कट लगा लिया है। तो चलिए अब हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मसाला बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है। इसमें अब हम दो चम्मच बेसन डाल देंगे, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, डेढ़ छोटी चम्मच हम धनिया पाउडर डाल लेंगे, आधा छोटी चम्मच भुने जीरे का पाउडर डाल लेंगे, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे, या मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें जितना तीखा आप खाना पसंद करते हैं। आधा छोटी चम्मच सौंफ का पाउडर डाल लेंगे, एक छोटी चम्मच आमचूर पाउडर डाल लेंगे, आधा छोटी चम्मच नमक डाल लेंगे, या नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल लें। अगर आप लहसुन खाते हैं तो आप इसमें लहसुन की कलियों को भी ग्रेट करके इसमें डाल सकते हैं, उससे भी भिंडी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब हम इसमें एक नींबू का रस डाल देंगे। अगर आप इसमें नींबू का रस ना डालना चाहें तो यहाँ पर आप जो अचार का तेल होता है उसको भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसमें एक नींबू का रस डाल दिया है। अब हम इस मसाले को चलाकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर सारे मसाले को हाथ से मिक्स कर लिया है। तो चलिए अब हम इसे भिंडी में भर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने भिंडी ली है और ये मसाला लिया है। अब हम भिंडी में मसाला भरकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम भिंडी में मसाला भरेंगे। मसाले को हाथ से दबाते हुए हमें भिंडी में भरना है। इसी तरह से हम मसाले को सारी भिंडियों में भर लेंगे और भिंडियों को मसाला भरकर तैयार कर लेंगे।
तो यहाँ पर मैंने सारी भिंडियों में मसाला भरकर तैयार कर लिया है। तो चलिए अब हम इन्हें पकाने के लिए चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली है और मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है। कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच के बराबर तेल डालेंगे। मैं यहाँ पर इसमें सरसों का तेल डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसमें कोई भी वेजिटेबल ऑयल डाल सकते हैं। तेल को हल्का सा गर्म होने दें। तेल हल्का सा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक चम्मच, अब हम इसमें एक चम्मच जीरा डाल देंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच हींग डाल देंगे। इन्हें चला देंगे। तो यहाँ पर जीरा क्रैकल हो चुका है। अब हम इसमें मसाला भरी हुई भिंडियाँ डाल देंगे। यहाँ पर हम एक एक करके सारी भिंडियों को तेल में डाल देंगे। और इन्हें हल्के हाथों से चला देंगे। हमें भिंडियों को ज़्यादा नहीं चलाना है, नहीं तो इसका मसाला बाहर निकलने लगेगा। इन्हें हमें हल्का हल्का चलाकर ही पकाना है। अब हम गैस का फ्लेम लो मीडियम कर देंगे और भिंडियों को दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। भिंडी को हम एक बार फिर से चला लेते हैं। अब हम इसका ढक्कन लगाकर इसे तीन से चार मिनट के लिए पकाएँगे, जिससे कि भिंडी हमारी जल्दी से पक जाए। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखना है। इन्हें हम हाई फ्लेम पर नहीं पकाएँगे, नहीं तो भिंडी जल्दी से जल जाएँगी। तीन से चार मिनट हो चुके हैं, ढक्कन हटाकर चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भिंडियों का कलर कितना अच्छा आया है। इन्हें एक बार हल्के हाथों से चला दें और बिना ढक्कन लगाए ही इसे एक से दो मिनट के लिए और पका लें, जिससे कि ये और कुरकुरी और क्रिस्पी हो जाएँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भरमा भिंडी बनकर तैयार हो चुकी हैं। इनका कलर कितना अच्छा आया है और ये देखने में कितनी क्रिस्पी लग रही हैं। तो हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारी भिंडियों को सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है। तो इन्हें आप रोटी, पराठे, पूरी किसी के भी साथ खा सकते हैं। तो आप इस तरह से एक बार भरमा भिंडी को बनाकर ज़रूर देखें और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।